हेलो फ्रेंड्स वेल्कम आपका स्वागत है हमारे और आपके यूट्यूब चैनल यूमीड इस्टीब है तो दोस्तों आज मैं आपसे काफी इंट्रेस्टिंग न्यूज शेयर करने वाला हूं तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को पूरा देखेगा चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स जो इंट्रेस्टिंग न्यूज मुझे आपको देनी थी वो न्यूज ही है कि हाली में अक्टूबर में शाओमी ने एक 4G 5G सब्मिट रखा हुआ था वो सब्मिट में शाओमी इंडिया के जो हैड है मनुकुमार उन्हों उन्होंने कहा था ऐसा हमें हिंट दिया था कि साओमी नेक्स्ट येर जैनवरी में अपना एक फ्रॉन लाउंच करने वाली है जिसमें स्नैपडेगन 675 प्रोसेसर होगा तो यह काफी अच्छी न्यूज थी उसमें और दोस्तों 675 प्रोसेसर जो स्नैपडेगन का है उसमें 48 मेगापिकसल केमरा सेंसर तक को सपोर्ड करता है तो दोस्तों काफी अटकलर बजार गरम हो गया था फिर दोस्तों उसी बात को अभी हाली में एमाई के जो प्रेसिजेंट हैं लिंबे उन्होंने अभी अपनी इस बात को जाहिए जिए है जी हाँ दोस्तों वीवों पर उ उस बात को आज जिन्होंने आगे बढ़ा दिया है जो रियूमर का बजार था उसे और गरम कर दिया है कि शाओमी हो सकता है अपना जो नेक्स्ट जो फॉन है जैनवरी में लॉंच होने वाला वह 48 मेगा पिक्सल जी हां दोस्तों 48 मेगा पिक्सल का है तो दोस्तों यह देखे प्रो करके जो अपना हैट सेट निकाला था उसमें 40 मेगा पिक्सल केमरा रखा हुआ था जी हां दोस्तों और जैसा कि आप जानते हैं कि शाओमी और हुवाई जो है वो लोकल राइवग है इनमें राइवरली चल दी है तो ऐसा फिलकुल हो सकता है कि शाओमी हुआई से आ जनवरी में तयार है यह उमीद करते हैं एक बड़ा धमाका होगा शाओमी 48 मेगा पिक्सल का कैमरा लॉंच करेंगी और यह काफी अच्छी न्यूच है दोस्तों और दोस्तों यह कैमरा 48 मेगा पिक्सल का अगर लॉंच करती है शाओमी बात सहीं निकलती है तो यह वर्ड क होगा सबसे पहला 48 मेगा पिक्सल वाला हेड़ सैट होगा ध्यूस का फूठ स्क्रावला केमरा है तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही और दोस्तों अम्मिर ऐतों आधक को यह पंसलाया होगा अगर बीडियो पसंदारा लाइक करें शेर करें और हमारे चेनल क लिस्ट सबस्काय को न और को सबस्काय कृंग